नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Manisha फ्रॉम pretty kitchen और अभी आपको रिक्वेस्ट करती हूं कि अभी मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और अपने Friends और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए न्यू रेसिपी शुरू करते हैं।
Friends, आज तक आपने स्प्रिंग रोल तो बहुत खाए होंगे, तरह तरह के खाए होंगे, लेकिन Maggi veg spring roll first time ये रेसिपी मैं लेकर आई हूँ आपके लिए। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। हमें दो पैकेट मैगी के लगेंगे। इसके साथ गाजर तीन, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च चार, थोड़ा सा धनिया और मैगी। तो सबसे पहले हमें मैगी को बॉईल कर लेना है 80 परसेंट। ये देखिए, मतलब ये बहुत कुक नहीं है, 80 परसेंट हमने कुक कर लिया और पानी से, ठंडे पानी से धोने के बाद इस तरीके से रख देंगे। इसके बाद हमें थोड़ा सा ही ऑयल चाहिए, एक बड़ा चम्मच ऑयल ही ये। हम कम तेल में इसकी फीलिंग्स बनाएंगे, ओके। तो सबसे पहले बिल्कुल हॉट, सुपर हॉट इस तेल को हमें करना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चार पाँच लहसुन की चॉप्ड कलियाँ, इसके साथ आधा इंच अदरक चॉप्ड, और इसके साथ मैं एक ग्रीन चिली भी इसमें डालने जा रही हूँ। हाँ, इसके साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच शुगर। जब हम तेल में शुगर डालते हैं ना तो इसकी टेस्ट बहुत अच्छी आती है कोई भी चाइनीज़ आइटम में, ओके। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे जो वेजिटेबल्स है इनको सिर्फ क्रंची करना है, इन्हें बहुत कुक नहीं करना है, नहीं तो ये अपना पानी छोड़ देंगे, है ना। तो हम बिल्कुल स्टर फ्राई करेंगे इनको, क्विक क्विक टॉस देंगे बिल्कुल। आ, तो इसमें जो है गाजर जो है मैंने तीन मीडियम साइज़ के कद्दूकस कर लिए थे और ऑलमोस्ट चार कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च को लंबा लंबा कट कर लिया है। अभी गाजर भी सॉटे हो चुका है, हाई फ्लेम पे मैं ये फ्राई कर ले कर रही हूँ। और इसके बाद हम डालेंगे पत्ता गोभी। अगर मैंने पत्ता गोभी पहले डाल दी होती तो ये क्या होती, मतलब कुक हो जाती जल्दी, है ना, इसलिए मैं सबसे लास्ट में इसको डाल रही हूँ। तो इसको भी थोड़ा सा ही डाला है मैंने पत्ता गोभी को। ऑलमोस्ट गाजर का कद्दूकस जो है तीन, एक बड़ा कप था और थोड़ा थोड़ा पत्ता गोभी था, ठीक है। अभी हम इसको अच्छे से क्रंची होने तक टॉस कर रहे हैं। अब ये रेडी हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे अपने सिजलिंग्स। तो इसमें मैं डाल रही हूँ ब्लैक पेपर पाउडर जो मैंने होममेड किया हुआ है, ऑलमोस्ट एक टेबल स्पून।
इसके साथ हम इसमें डालेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसका फ्लेवर बिल्कुल वेजेस में घुल मिल जाए। और हम इसमें डालेंगे हमारे मैगी नूडल्स। एक्चुअली क्या है कि मैगी नूडल्स यूज़ करने के पीछे एक रीज़न ये भी था क्योंकि अभी जो आटा नूडल्स मिलते हैं ना, वो बहुत ही मतलब स्टिकीनेस और उसकी टेस्ट अजीब सी आती है। सो आई थॉट कि अभी यहाँ पे मैगी नूडल्स यूज़ कर ले क्योंकि उसकी टेस्ट थोड़ी सी ठीक है बाकी जो नूडल्स के कंपेयर में, है ना। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी वेजेस में। और एक बात यहाँ पे आपको बता दूँ, सबसे पहले हम ये जो फीलिंग्स है, फीलिंग को अच्छे से रेडी करके रखेंगे। अभी मैंने डाला है विनेगर थोड़ा सा, आधा ढक्कन, ओके। और ये है टू टेबलस्पून सोया सॉस। इसके साथ ही मैं डालने वाली हूँ रेड चिली सॉस एक बड़ा चम्मच। आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना मतलब आपको स्पाइसीनेस चाहिए उसके हिसाब से। तो एक्चुअली क्या है कि मैंने यहाँ पे जो ये फीलिंग हम बनाएंगे ना, इसमें कम भी तेल यूज़ किया है सो that कि ये ज़्यादा बहुत ऑयली ऑयली ना बने, क्योंकि ऑलरेडी हम इसको फ्राई करने वाले हैं स्प्रिंग रोल को। इसके साथ जाएगा मैगी का ज़बरदस्त मसाला। जी हाँ, क्योंकि हम बनाने जा रहे हैं मैगी वेज स्प्रिंग rolls और ये मसाले की वजह से ही ये बहुत ही टेस्टी बनने वाले हैं, बहुत ही ज़्यादा। तो एक्चुअली मेरे बेटे ने ये डिमांड की थी कि मम्मा समथिंग डिफरेंट कुछ टेस्टी बनाओ, बहुत हो गया पिज़्ज़ा विज़्ज़ा खा के बोर हो गया, अब पिज़्ज़ा से भी बोर हो गया, समोसा ये वो बहुत हो गया, अब समथिंग ऐसा कुछ बनाओ जो कि मतलब खा के मज़ा आ जाए। सो, मुझे लगा कि भाई थोड़ा सा ट्विस्ट लाते हैं स्प्रिंग रोल में भी, है ना। और अभी ये रेडी है, इसमें मैंने नमक नहीं डाला है क्योंकि सॉसेस में ऑलरेडी नमक होता है, ओके। तो इसको अभी ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये ऐसे भी बहुत टेस्टी है, ये लीजिए। तो इसके लिए हम जो शीट्स यूज़ करने वाले हैं स्प्रिंग रोल की, इसके लिए मैंने लिया है दो कप मैदा, थोड़ा सा सॉल्ट। अब इसको सॉल्ट को अच्छे से हम मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे उतना पानी जिससे हम डोसा जैसे फैलाते हैं ना तवे पर, उस तरीके का हमें इसमें घोल बनाना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ना, ये जो स्प्रिंग रोल की शीट्स है, ये आपको घर पे अगर आप बना सकते हो तो बहुत आसान तरीके से ये बना लेंगे हम, जैसे आप देख रहे हैं। हमें बाज़ार से ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाती है। और हाँ, मेरे घर में चार लोग हैं तो चार लोगों के हिसाब से मैंने ये सारा जो मतलब इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी है वो ली है। अगर आपके घर में दो लोग हैं तो आप इससे आधी क्वांटिटी का यूज़ करिए। ओके, तो हमारा बैटर अभी ऑलमोस्ट रेडी हो रहा है। आपको ध्यान रखना है कि आप थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें डालेंगे। बिल्कुल हमें बैटर की कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी होनी चाहिए, बहुत पतला नहीं और बहुत गाढ़ा नहीं। चलिए हम मैं आपको दिखाती हूँ दूसरे एंगल से। थोड़ा सा पिंच ऑफ बेकिंग सोडा हम इसमें डालेंगे। बेकिंग सोडा डालने के पीछे रीज़न ये है कि हम जैसे इसको फ्राई करेंगे ना तो ये क्रंची बनेंगे। ओके, अगर सोडा नहीं डालेंगे तो फ्राई करने के बाद ये थोड़ा सा सॉफ्ट और सॉगी सॉगी सा हो जाएगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। हमें अच्छा टेस्टी क्रंची चाहिए। तो ये देखिए फ्लोइंग कंसिस्टेंसी है बिल्कुल बैटर की, और पूरा अच्छे से गुठलियाँ ना रहे ऐसा मिक्स कर लीजिए। तो दोस्तों मैंने एक और चीज़ यहाँ पे की है, हमारा जो फीलिंग है उसमें मैंने मैगी मसाला मैजिक डाला हुआ है, सो that कि उसकी टेस्ट और उभर के आए। तो चलिए अभी हम बनाएंगे शीट्स। स्प्रिंग रोल शीट्स बनाना बहुत आसान है घर पे। सीधा सीधा एक एक चम्मच करके इस तरीके से बैटर को फैला दीजिए गरम तवे पर। तवा अच्छा गरम होना चाहिए, फिर उसकी फ्लेम को लो करके इसको इस तरीके से डोसा जैसे फैलाते हैं वैसा फैला के बना लीजिए। और ये बहुत ही आसान तरीके से फैल भी जाता है, डरिए मत बिल्कुल भी। डोसा जैसे फैलाते हुए कुछ गड़बड़ हो जाती है वैसा इसमें नहीं होता है। ओके, ये मैदे का घोल है। तो दोनों तरफ तरे, दोनों तरफ से अच्छे से बहुत ही ज़्यादा कुक नहीं करना है, थोड़ा सा कुक हो जाए बस, इतना हमें कुक करना है। और ये, ये जो शीट्स है ना, इसको रेडी करने के बाद थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। उसके बाद इस पर हम मैदा स्प्रिंकल करके एक एक करके सारे शीट्स रेडी कर लेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने काफ़ी सारी शीट्स बना ली। ऑलमोस्ट मैंने आ, मैंने बनाई थी 18 शीट्स दो कप मैदे से, जो कि बराबर से हम चार जन को आराम से आ गई। पेट भर के पूरा स्प्रिंग रोल हमने ख़त्म कर लिया। ओके, तो ये इस तरीके से हमने रखना है, तो शीट्स आपके चिपकेंगे नहीं। तो चलिए अब हम बनाएंगे स्प्रिंग rolls. उसके लिए मैदे में थोड़ा सा पानी डालकर इस तरीके का घोल बना लीजिए। तो ये लीजिए शीट्स, हमारी फीलिंग्स भी रेडी है। फीलिंग्स इस तरीके से इस पर डाल देनी है।
तो देखिए ये स्प्रिंग रोल इस तरीके से रोल करना है। बहुत ही आसान है, बट थोड़ा सा टाइम लेती है ये रेसिपी, लेकिन जब पूरा बन के रेडी हो जाती है तो आपको यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। जब घर वालों को आप इस तरीके से टेस्टी टेस्टी कुछ बना के खिलाती है ना, तो मतलब घर वाले एकदम खुश हो जाते हैं और उनकी खुशी से बढ़कर हमारे लिए क्या हो सकता है। जब वो खुश होते हैं तो हमें बहुत खुशी होती है, है ना। तो इनको ना बिल्कुल अच्छे हॉट तेल को गरम करके बिल्कुल लो लो पर कर दीजिए। उसके बाद इसको लो फ्लेम पर इस तरीके से अच्छे से फ्राई करिए। ध्यान रखिए बहुत जलाना नहीं है, बहुत कच्चा भी नहीं रखना है, बिल्कुल मीडियम गोल्डन ब्राउन क्रंची हमें आ, ये स्प्रिंग रोल बनाने हैं। तो Maggi Spring roll इस टाइम आप घर पर ज़रूर बनाइए, क्योंकि बाहर तो लॉकडाउन है ना, कोई जा नहीं पाएगा और बच्चे भी बेचारे कितना पिज़्ज़ा बर्गर और क्या-क्या हम सब कुछ Try कर चुके हैं, लेकिन अभी न्यू रेसिपीज़ को Try करने की बारी है। और मैं ऐसे ही बहुत ही न्यू डिलीशियस रेसिपीज़ लाती हूँ दोस्तों। तो I hope आपने अभी तक Subscribe तो किया होगा ना, अगर नहीं किया है तो अभी भी कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है। और ये रेसिपी आपके अपनों के साथ बिल्कुल शेयर करिए। ये देखिए बिल्कुल गर्मा गर्म हमारे स्प्रिंग rolls रेडी हो चुके हैं। तो चलिए इनको देते हैं तिरछा सा कट। इनको कट करने का एक अलग तरीका है। और हाँ दोस्तों, ये जो चटनी आप देख रहे हैं ना, इसका वीडियो ऑलरेडी मैंने अपलोड किया हुआ है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बहुत ही जल्दी ये चटनी बन जाती है, जो कि चाइनीज़ जो भी हम आ, आइटम बनाते हैं उनके साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, बहुत ही ज़्यादा। ये इतने गर्म है कि मैं इनको टच भी नहीं कर पा रही हूँ, फिर भी आपके लिए, बिल्कुल आपके लिए ये गरम गरम मैं कट करके दे रही हूँ। तो सर्व करिए ऐसे ही बहुत टेस्टी डिलीशियस रेसिपीज़ और बने रहिए मेरे साथ pretty kitchen के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, stay at home, stay safe, bye bye.